ना ना मैं चाय में चीनी नहीं लेती नहीं मुझे मीठा मत दो मैं शुगर फ्री चॉकलेट ही खाती हूँ मिठाय को हाथ भी मत लगाना चामल मत खाओ शुगर बढ़ जाएगी ये बाते आप रोज किसी ना किसी के मुझ से जरूर सुनते होंगे और इसकी बज़ा है डाइबटीज बोलचाल की भाषा में कहें तो शुगर शुगर वो दीमक है जो हमारे देश के हर दूसरे घर में लगी हुई है हर परिवार में औसतन एक सदस्य को या तो डाइबटीज है या वो प्री डाइबटिक है एक ताज़ा रिसर्च के मुताबिक भारत में डाइबटीज को लेकर डराने वाले आंकड़े सामने आए है शोद में पाया गया है कि भारत की 10.1 करोड आबादी डाइबटीज से घ्रसित है और 13.6 करोड लोग प्री डाइबटिक है प्री डाइबटिक एक ऐसी स्थिती होती है जिसमें फ्यूचर में डाइबटीज होने का खत्रा बेहत ज्यादा होता है डाइबटीज पर किया गया ये शोद 10 सालों तक चला जिसे भारत का अब तक का सबसे बड़ा सर्वे कहा जा रहा है वहीं एक और डराने वाली रिसर्च सामने आई है American Heart Association के जर्नल में छपे एक शोद के मताबिक टाइबटीज यानि लाइफस्टाइल के वज़े से होने वाली डाइबटीज के तीन में से एक मरीज को हार्ट अटाक का खत्रा रहता है रिसर्च के मताबिक टाइबटीज वाले कई लोग जिन्हें दिल का दोरा नहीं पड़ा है या हर्दरोग का इतिहास नहीं है उन्हें हाट से जुड़ी बिमारिया होने का खत्रा ज्यादा है वहीं अमेरिका की नैशनल इंस्टूट अफ डाइबटीज के मताबिक डाइबटीज के मरीज को हार्ट अटाक का खत्रा ज्यादा रहता है अगर किसी इनसान को डाइबटीज है तो उसे अपने दिल का खास खयाल रखना होगा डियाबिटीज के मरीज को हार्ट अटैक और स्टोक समयद दिल के कई रोगों का खत्रा रहता है इसका कारण ये है कि ब्लड शुगर बढ़ने से ब्लड वैसल नश्ट हो सकते हैं जिसमें धमनियों में प्लेग जम जाता है और ये प्लेग दिल में खून के फ्लो को ब्लॉक कर सकता है जिससे हार्ट अटैक का खत्रा रहता है आपको बता दें कि दिल के रोगों का खत्रा महिलाओं के मुकाबले पुर्शों में ज्यादा होता है अगर आप diabetes के शिकार हैं तो कुछ और चीजे भी heart attack के खत्रे को बढ़ा सकती है जिसमें smoking, belly fat और cholesterol का खराब level भी शामिल है diabetes के मरीज के लिए जुरूरी है कि वो heart attack के जोकिम को कम करने के लिए आपने blood sugar, blood pressure और cholesterol का ध्यान रखे इसमें lifestyle में बदलाब करना भी शामिल है अपने अगली रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि diabetes में क्या खाएं और क्या न खाएं अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो like, comment और share ज़रूर करें Fit Talkie पर जाने अपने हर सवाल का चवाब सब्स्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Fit Talkie